नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है Cricket Kesari में। मैं हूं अभिनव। भारत और वेस्टइंडीज के बीच हुए सीरीज का पहला मुकाबला बिल्कुल कांटे की टक्कर वाला था। जो भी दिल के मरीज थे उनके लिए इस मैच का अंतिम क्षण देखने लायक नहीं था। इस दिल थामने वाले मुकाबले में भले ही टीम इंडिया जीत दर्ज कर ली हो, पर हमारे लिए और दर्शकों के लिए यह मैच पूरी तरह से रोमांच भरा रहा। वहीं मैच के हीरो रहे शिखर धवन नर्वस नाइन्टीज का शिकार हुए और संतानवे रन पर पेवेलियन लौट गए। हालांकि कैरेबियन कप्तान निकोलस पूरन ने शॉर्ट मिड विकेट पर जो उनका कैच पकड़ा वो काबिले तारीफ थी। उसके अलावा शिखर के साथ ओपनिंग करने उतरे शुभमन गिल ने भी चौंसठ रन की बेहतरीन पारी खेली। हालांकि वो भी पूरन के डायरेक्ट हिट से रन आउट हो गए। विराट कोहली के अनुपस्थिति में श्रेयस अय्यर तीन नंबर पर बल्लेबाजी करने उतरे, जहां उन्होंने चौवन रन की पारी खेली और दूसरे विकेट के लिए अंठानवे रन की साझेदारी करते हुए टीम को 50 ओवर में 308 रन लॉक करने में सफलता दिलाई। भारतीय टीम का दूसरा विकेट गिरने के बाद आए सूर्य कुमार यादव कुछ खास नहीं कर पाए और तेरह रन बनाकर जल्द ही वापस पेवेलियन चले गए। उसके बाद संजू सैमसन बारह, दीपक हुड्डा सत्ताईस, अक्षर पटेल इक्कीस रन की छोटी पारी खेलकर टीम का कुल स्कोर बना सात विकेट पर 308 रन। उसके बाद 309 रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरी कैरेबियाई टीम का पहला विकेट तो शाई होप के रूप में जल्दी गिर गया, पर दूसरे विकेट के लिए काइल मायर्स और शामरान ब्रुक ने मिलकर 117 रन की साझेदारी निभाई और अपनी टीम को लक्ष्य तक पहुंचने में अहम भूमिका निभाई। हालांकि शार्दुल ठाकुर ने इस पार्टनरशिप को तोड़ा और पहले ब्रुक को 46 रन पर चलता किया। उसके बाद अपने अगले ही ओवर में काइल मायर्स को 75 रन पर पेवेलियन भेजकर फिर जीत का पलड़ा भारतीय खेमे में ला दिए। इसके बाद दो नए बल्लेबाज ब्रैंडन किंग और कप्तान निकोलस पूरन क्रीज पर आए, पर सिराज ने पूरन को अपनी कप्तानी पारी के तरफ बढ़ने से पहले ही उनके 25 रन की निजी स्कोर पर चलता कर दिया। इसके बाद 45वें ओवर में ब्रैंडन किंग को चतुर चालाक चहल ने उनके पचासा के तुरंत बाद पेवेलियन भेज दिया और तब लग रहा था कि भारत के तरफ 80% मैच आ चुकी है और अब खेल में भारतीय की जीत एक औपचारिकता रह गई है। पर हम कैसे भूल सकते हैं कि वेस्टइंडीज वनडे तो क्या टेस्ट मैच को भी जरूरत पड़ने पर ऐसा खेलता है जैसे मानो टी ट्वेंटी चल रहा हो। किंग के आउट होने के बाद क्रीज पर पहुंचे अकील हुसैन और रोमारियो शेफर्ड, जिन्होंने मैच को अंत तक पहुंचाया, लेकिन जीत से महज तीन रन दूर रह गए। मैच पूरी तरह से रोमांच भरा रहा, जिसमें भारतीय टीम अव्वल रही। सीरीज में भारत अब एक जीरो से आगे हो चुका है। वहीं इस श्रृंखला का दूसरा मुकाबला 25 तारीख को इसी मैदान पर खेला जाएगा और हम सबको उम्मीद रहेगी कि इसी तरह का मुकाबला हमें अगले मैच में भी देखने को मिले। तो क्रिकेट से जुड़ी और भी अपडेट को जानने के लिए देखते रहिए Cricket Kesari.